अगले 24 गंटे तुमारा भाई खर्च करने वाला है पूरे के पूरे एक लाक रुपे मतलब spending 1 lakh रुपीज तो बगेर किसी देरी के चलो आओ खर्च करने चलते हैं लेकिन मेरे पास तो पैसे ही नहीं है लेकिन एक लाक रुपे खर्च कहा करेंगे पहले पैसे तो निकल वाले फिर खर्च करेंगे ना चलो लट्स को फाइनली भाई पैसे निकलवाने आचुके हैं अब देखते हैं कि हम उन पैसों का क्या क्या कर सकते हैं अरे भाई इसके अंदर तो बंदा खड़ा है कबसे अंदर पता नहीं क्या कर रहा है सो रहे क्या यार कई खयालोगी तपर जिंदा ना जगा ौगा खड़े में वनना तो कोई न आ जाता है यहां पर अडे आ जा बाई जा कर रहा है अंकल अंदर ही घुसे में चलो भाई आगा फाइनली अब हम अंदर जाएंगे और फाइनली सारे पैसे निकाल लेंगे लोग करते भाई मनना खयाल हो कि ते भी जिन्दा हो जाती है कभी-कभी मेरा दिल करता है मैं पूरी ATM मशीन निकालूं और इसमें से जितने भी पैसे रहा हो सारे हमें पूरे का पूरे लाक रुपे निकालना है जार में कितने जीरो होते हैं? तीन जो परियो और शफिता आप कैसे बनाए καιने फिले वीडियोह में तो पैसे नहीं जंग है मैं तो स्वच रहाँ 301 शर्च कारमा लाक पर होवेजंग के तो कर्ष करंण बंद कर 255 extensive आजा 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 चली आजा आजा अ है रहा जो ईटेश बाहिक मत आज जा और चुका है कुछ पैसा मैं अपने घर में भी ऐसे चुपा करका है फो वह पैसा इस्तेमाल के लिए अप उनके अटियम में पैसा इनी गरीब रहे आपकर वन रहा घ्रकता व्लें मत रहाई हैं चल करें हैं कितना पैसे जेक करें हैं है किन говорить को मतलब मतलब भुगत सारे पैसे हैं ये जादा करें अब तरह किया दें है ममा पिलीज ना मेरी शादी करा दे अब तो करा दे पिलीज उसको छोड़ो पहले बिल जमा कराओ बिटा बिल आ गिया इतना 12,000 का मेरे सर्फे अच्छा ना जमा करा के आ रहा हूना मिझे लगता है एक लाक रुपय कम है मिझे तो वन कडोड स्पेंड करने चाहिए थे यह देखो यार 16,000 रुपय का बिल 16,605 रुपय का बिल और 20,000 हमने अमा को दे दिये कितने माइनस होगा एक लाक रुपय यार यह सारी बटी के मेरे साथ ही क्यों होती है देखो अभी पेट्रॉल खतम हो गया अब उसी वन लेक रुपीज में से हमें इस गाड़ी में पेट्रॉल भी डलवाना पड़ेगा गाइस फाइनली पेट्रॉल पम आचुके हैं और अब इस गाड़ी के अंदर पेट्रॉल डलवाना है पैसा तो ऐसे और जैसे पानी है खतम ही हो जा रहा है यार एक लाग रुपे का पेट्रॉल डालेगा पाइस फाइनली हमने पेट्रॉल तो डलवा लिया बस अब चलते हैं बिल जमा करवाने हमने पूरे पांच हजार का पेट्रॉल डलवा है बिल है 16,000 अम्मा को दे दिये 20,000 रुपे और उर भी बड़ी बड़ी पंचायतों होने वाली हैं यार यारणेलि क्यंड़ की घ्र कराूयार का वाइज तक अब देखते हैं हमारा नंबर का बात है बोड़े भाई सब अंकल तो केंची वेची लेकर आएं खतरनाक वाली किसको काटने जा रहे हैं भाई आप हम डिस्पेसन में भी हैं भी यार इसमें तो खड़े खड़े ही हालत खराब हो जाएगी तो यह लगता है रात में हमारा नंबर आएगा तो यह बिल कैसे जमा कर आएगा यार मिचे तो नहीं लगता इतनी लंबी लाइन में आज की तारीक में मेरा नंबर आएगा एक काम करता हूं इसको उनलाइन जमा करवा देता हूं दिमाग खराब हो गया यार यह बिचारे जितने भी खड़े इनको पता नहीं है शायद आप का भाई ओनलाइन जमा करवा देगा इन भटीकों सो तो निकले यार पैसा खर्च करकर के ठग्याओं अब कुछ खाने का टायम है यार यह देखो कितने सारे पैसे हैं ऐसा लगता हर कोई पैसे ही लेता रहता है अब जल्दी से इनसे ना यह कीमे वाला 140 रुपे वाले दो बनवा लेते हैं एक तो बंदा है जब घर से बाहर निकलता है पैसा तो निकलता है उसकी जेप से यह चेक करो भाई साब बरगर हमारा बन रहे 140 रुपे वाला चलो कोई तो चीज है यार इस दुनिया में जो सस्ती है यह चेक करो भाई साब कीमे वाले कबाब देखके ही यार अभी तो वीडियो शुरू हो यह और तीस हजार से जादा खर्चा हो गया तो यार वन लैक रुपी स्पेंड करने तो तो मैंने सोचा के सोफ़े खरीद लेते हैं क्यूंके मेरे गर के सोफ़े खराब हो गयते हैं तो इसलिए मैं आगया यहां पर सोफ़े बाई करने ह हैं तो दीस आख हो बाइस कोड़ थेपरोएं अनकर थो अजलिए और यहां पर मेरे एक लाक रुपे में से पचार व्रुपे छोशुति और यहां पर मैं लोड़ के है बड़ी बड़ी है पैसा निकल लाए जेव से तरह वो मज़े लगे मैं पुश्बूस हो पांच अधार की आ यह नोट यह वह कावस है जिस पर सारी काइना दिए बोड़े वाई प्रोफेसर फाज पर यह पर एक और तूसरा सोफा हमारा उड़ यह आखरी बचाए तीसर और सार तक की लाइन से लगे हुए है और इसको भी इताना है और सामने लोड़ करना है सुदू की वह तो पर लिगे जा रहे हैं चेकर करते हैं पानी वानिया यह आपर पचास हजार रुपे के सोफे घर में आ चुके हैं यह यह जिए जिए करने टाइड लग रहे हैं फुल जाई तुम लोग बटा ओ यह सोफे पचास हजार रुपे के बजिए नहीं इतने बड़े बड़े जाईंट सोफे आप का भाई तो इस पैसे करकर लेटे गा यार वर्ते तो हैं यह 50,000 रुपे में वर्ते डियां यार यह सोफे मतलब हम लोग बताओ यार ये सोफे 50,000 के होने चाहिए क्योंकि यार ये मेरे हाइट के जितने बराबर हैं हम लोगों ने खर्च करने थे पूरे के पूरे एक लाख रुपे और आपके भाई ने तक्रीबन 91,000 खर्च कर दियें जिसमें से बच्चे आपके भाई के पास तक्रीबन नौ हजार रुपे तो यार नौ हजार रुपे थोड़े बहुत आपके भाई की जेब में भी तो होने चाहिए ना अगर सारे पैसे खर्च कर दूँगा तो जेब में क्या रहेगा मैं तो गरीब ही हो जाओंगा मुझे बहुत जरूरी समान मंगवाना था मैं तो समझी थी कि समान के लिए मैं अभी लिस्ट बना के लेकर आई हूँ यह क्या है ममा यह तो इतनी सारी चीज़े लेकर आनी है बस जरूरत की चीज़े ना बेटा तुम ही लोओंगा यह तो इतनी सारी चीज़े है वीडियो बाद में बनाना पहले जाकी समान लेकर आऊ बहुत जरूरी चाहिए बेटा अच्छा ममा ला रहा हूँ ना मैंने तो सचा था कुछ पैसे बढ़ जाएंगे कुछ अपने उपर खर्च कर लूँगा यह तो सारे पैसे लुट पुट गाया यह सारी चीज़े लेने के लिए आपका भाई दुकान पर आ चुका है अब जल्दी से यह सारी चीज़े ले लेते हैं भाई जान यह सारी जितनी भी चीज़े ना यह सब में जे दे दें क्यूंके मेरी अम्मा गुस्स हो जाएंगी अगर मैं यह लेकर नहीं गया बस अल्ला करें इनकी दुकान से सारी की सारी चीज़े मिल जाएं वरना तो पंचाइत हो जाएगी ये देखो यार अम्मा ने कितना सारा समान मंगवाए था इसमें तो बहुत जादा खर्चा हो जाएगा मेरा भाई जान ये बताएं कितना बिल हो गया बिल तो बहुत जादा हो गया भाई ये देखो यार बिल बन रहा है हमारे सारे समान का और दिल जो है न वो मेरा दालक रहा है दिल धग्गा गोरे लाए भाई कितना बिल हो गया 7220 उर्पे मैं तो लुट पुट गया दे रहूं पैसे किड़ी बेचनी पड़ेगी लगता है ये सारा खर्चा मेरे साथ ही क्यूं होता है इसको तो बंगर ये देखो साथ हजार रुपे अब इनको देने पड़ेंगे अब कितने पैसे बचे यार तुम लोग बताओ ये ले भाई ये पैसे काट ले 7220 शुकर अल्ला का खुले भी मिल गए मम्मा ये ले ये ले आपका इतना सारा समान साथ हजार रुपे का खर्चा होगा तो यार सारा खर्चा करने के बाद सिर्फ मेरे पास बचे हैं ये चंद पैसे ये पूरे 1500 रुपे है इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने सोचा था कि मैं फुल आयाशी वाली जिन्दीगी गुजारूंगा अपने जूते लूंगा, कपड़े लूंगा, कुर्टा लूंगा, पता नहीं क्या क्या चीज़ लूंगा मगर वो सब चीज़ें मैं करी नही बाया हाला कि मैंने कोई फजूल खर्ची नहीं करी बस बिल भरवाया, कुछ जरूट का समान लिया कोई फजूल खर्ची नहीं करी उसके बावजूद भी बस ये चंद पैसे बचें मेरे बस मैं तो सोचता हूँ यार जिन लोगों की कम तंका होगी वो कैसे इस मुल्क में गुजारा करते होंगे कितना मुश्किल है यार गुजारा करना अब मेरे पास صرف पंद्रा सो रुपे है और अगर इस पंद्रा सो को मैं खर्च करने जाऊँगा तो इसमें भी मेरा पैٹरॉल खर्च हो जागी और पीछे मेरे पास कुछ भी नहीं बचेगा, कितनी महंगाई है, हर बंदा परिशान है, मैं तो यही दूआ करता हूँ कि आल्ला सबकी परिशानियों को दूर करे और सबकी रोजियों में बरकत दे, इस परिशानी से हम लोग निकल जाएं और महंगाई खतम हो जाएं, पिर ईाफने स oxygen आढिखे घखेगा, कितनी में भी आफने से हम लोगते हैं, इस जाएं आफने संसी परिशानी भी ऐखे और मेги से हुआ है, यही वतमヒзд करे एंट जाएं, के हम मतुआ। जाव्यां गएंगे.